हेलो फ्रेंड्स, स्पिरिट वर्ड, स्पिरिट एंजल से मैं अनुराधा आप सभी का स्वागत करती हूँ दोस्तों आप सभी को वीडियोस का बेसमरी से इंतजार रहता है मेरा स्केडूल थोड़ा बेजी होने की वज़े से मैं वीडियोस पर फोकस नहीं कर पा रही हूँ आप सभी को टाइम नहीं दे पा रही हूँ इसकी वज़े से मैं आप सभी से माफी चाती हूँ मैं यहाँ से कोशिश जरूर करूँगी कि आपको दिन में एटलिस एक वीडियो आप तक पहुचा दू और आपके जो भी सवाल है जो भी क्वेरिज है आपकी उनको सवाल कर पाओ तो दोस्तों आज का यह वीडियो हमारा special हमारे ट्वीन फ्लेम की current energy के ऊपर बनने वाला है divine masculine और divine feminine के क्या energy है divine masculine और हमारे divine feminine की क्या current situation चल रही है इसके ऊपर आज का यह हमारा special वीडियो आप सभी के लिए सबसे पहले अगर हम divine masculine की बात करें तो masculine energy अभी की current situation में सैरो से गुजर रही है, दर्द से गुजर रही है, पेन से गुजर रही है, बहुत सारे पेन का सामना वो कर रही है, अब ये पेन क्या है, किस वज़े से है, ये सब उनके situation के अनुसार और उनके परिस्तिति के अनुसार उनको दिया जा रहा है, क्योंकि ह हर एक soul की journey अलग-अलग है, और इस journey में सब souls अलग-अलग रास्तों से गुजरते हैं, अलग-अलग दिशाओं से गुजरते हैं, रास्ते भले ही अलग है, लेकिन उनकी मन्जिल एक ही है, जो कि divine से जाकर मिलती है, जो कि उनको एक दुसरे के साथ reunited कर देती है, इसलिए किस में मस्कुलिन को जो भी पेन दिया जा रहा है, जिस भी दर से अभी वो गुजर रहे है, वो उनको उनके कर्मा के अनुसार और उनकी परिस्तिति के अनुसार उनके सामने आ रहा है, और इसी पेन में उन्हें बहुत से रियालाईजिशन भी होने वाले है, या उन्हें हो च जागुरत होने के लिए स्वयम को उन सारे भ्रह्मों से पहले मुग्द होना होता है। जिन भ्रह्मों में हम सारी जिंदगी इस विश्वास से गुजारते हैं कि ये मेरा है वो मेरा है। परंतो जब हम स्वयम से जुड़ते हैं, तो यह हमारे सारे मोह माया के ब्रहम तुटने लगते हैं, और हमें उस पेंप से गुजरना पड़ता है, जब हमारे सारे हमें पराय लगने लगते हैं. तो कुछ इसी तरह के pain से divine masculine की energy अभी गुजर रही है और यह एक spiritual pain उन्हें दिया जा रहा है वो भी universe की तरफ से उन्हें मिल रहा है ताकि उन्हें भी spiritual journey से अवगत किया जाए जैसे कि हमारी divine feminine को अवगत किया गया था तो कुछ divine masculine की यही energy जो की pain से गुजरने वाली energy अभी की नजर आ रही है जिस pain की वज़े से वो अपने आप के प्रती जागरुत हो रहे हैं उनके अंदर आत्म जागरुती जिसे कहा जाता है पुरानों में जिसे आत्म साक्षतकार कहा जाता है वो आत्म साक्षतकार उन्हें करवाया जा रहा है खुद के प्रती universe के प्रती divine के प्रती अपने spiritual याद्रा के प्रती उन्हें अवगत किया जा रहा है उन्हें भी अपने स्वयम को स्वयम से जुनना होता है अगर इस पेन ने डिवाइन मस्कुलिन को अपने आप से जुनने का मोका दिया है तो निच्चिंत रहिए कि उन्हें भी वो सारे रियालेजेशन होने वाले है जो कि हमारे डिवाइन फेमिनिन को इस चर्णी में हो चुके है और जिस तरह से हमारे डिवाइन फेमिनिन ने अपने सारे ब्रहमों को तोड़ दिया है अपनी सारी मोह माया से वो दूर हो चुकी है बस वैसे ही डिवाइन मस्कुलिन की भी कंडिशन इसी पेन से गुजरने के बाद उन्हें ये रियालेजेशन होने वाले है जिन से वो आज तक बंदे हुए थे जिन ब्रहमों को तोड़ने से वो डर रहे थे और जो बंधन उनके रास्ते की सबसे बड़ी रुकावटे बन रही थी वही बंधन उन्हें आगे बनने के लिए रोक रहे थे वो सारे बंधन तोड़ने के चाह में अभी हमारे डिवाइन मस्कुलिन रेडी हो चुके है और ये सारी डिवाइन मस्कुलिन की एनरजी उन सारी डिवाइन फेमिनिन से जाकर मिलती है जो डिवाइन फेमिनिन इस जर्नी में बैलेंस हो चुकी है और जिन्होंने अपने मिशन को अंजाम दिया है जो डिवैन के काम को पहचान कर उस पर काम कर रही है और उसे अभी कोई परवा नहीं है कि उनके डियम कहा है किस हालातों से वो गुजर रहे है और ना ही वो उनकी चिंता में अपने आपको रोक के रखी हुई है क्योंकि बहुत बड़ा कर्मा डिवैन ने डिवैन फेमिनिन के हाथ में दिया है और उस कर्मा को कैसे पूरा करना है क्या-क्या परिवर्तन उन्हें करना चाहिए और किस तरह से दुसरे सोल को भी सायाग बनने में मदद करनी चाहिए इसी काम में जितनी भी divine feminine काम कर रही है उन सभी की ये balance energy हमारे divine masculine के साथ मिलती है और ये बहुत बड़ा परिवर्दन हो चुका है divine feminine energy में जो की वो divine के universe के इशारों को सोच समझ कर अपने कदमों को आगे बढ़ाती जा रही है वो सारी divine feminine की और masculine की ये current energy है जो इन दोनों souls को अपनी जागरत अवस्ता के form में लाया जा रहा है और ये परिवर्दन universe की तरब से ही हो रहा है क्योंकि feminine energy अपने soul mission की तरब आगे बढ़ चुकी है कोई कोई feminine soul mission को हाथ में लेकर उस पर काम भी कर रही है और इसी माध्यम से ये दोनों souls आपस में फिर से एक बार टकराने की स्थीती में आने वाले है क्योंकि जब इन दोनों का पहला टकरा था इस थ्रीडी वर्ड में एक दूसरे को थ्रीडी वर्ड में पहचानने का और उसके बाद अपनी energy को एक दूसरे को exchange करने के बाद उस काम को अंजाम देना था जो की यही soul mission उनको दिया जाने वाला था और आप में से बहुत सी feminine energy अपने soul mission को अपने soul purpose को जानकर अपने mission पर काम में लगी है तो बहुत ही जल्दी इन दोनों souls को फिर से reunited किया जाएगा और वो समय दूर नहीं है जब यह दोनों souls divine masculine और divine feminine reunion में आएंगे और यह transformation बहुत ही जल्दी होने वाला है universe में तो दोस्तों यह energy उन सबे balance twin flame की थी जो आने वाले समय में एक दूसरे के साथ reunited होने वाले है यानि उनके मन के सारे doubts उनके मन के सारे confusions वो अपने divine feminine को dreams के द्वारा सपनों के द्वारा खाबों के द्वारा खयालों के द्वारा अपने विचारों के thoughts के द्वारा या फिर meditation के द्वारा वो अपने divine feminine को बताने की कोशिश कर रहे है कि तुम खुद के उपर काम करो अपने आप में तुम्हें वो शक्ती वो पावर लानी है जिससे तुम स्वयम मुझ तक पहुच पाओ और अपने उन सपनों को साकार कर पाओ जो सपने तुमने आज तक संजो के रखे हुए है उन सपनों को पूरा करने में स्वयम को अर्पित करो ऐसी feminine energy जिन्हें अपने divine masculine के सपने आ रहे है लेकिन confusions और doubts की अवस्ता में वो समझ नहीं पा रही है कि उन्हें क्या करना चाहिए और उन सपनों का क्या मतलब है उन्हें जगजगँ अपने divine masculine के science दिखाये जा रहे है उन्हें जगजगँ उनके नाम दिखाये जा रहे है और उन्हें इस बात का ऐसास करवाया जा रहा है कि आप किसी ऐसी special यात्रा में हो उन सभी divine feminine को अपने divine masculine की energy strongly fill हो रही है कि जिस तरह से उनकी ये condition हो रही है same condition उनके masculine की भी हो रही है और यही reason है कि वो दोनों एक दुसरे को mirror कर रहे है और विचारों के द्वारा सपनों के द्वारा एक दुसरे की तरफ आकरशित हो रहे है लेकिन इसमें divine feminine आपको घबराने की ज़रूत नहीं है क्योंकि ये stage भी इस journey में होती है क्योंकि ये stage भी इस journey में होती है कि आपका mind पूरी तरह से वीचारों से, confusion से, doubt से भर जाता है और आप समझ ही नहीं पाते हो कि ये आपके साथ क्या हो रहा है और वैसे ही condition आपके masculine की भी होती है कि उन्हें भी इसके बारे में कुछ भी समझ में नहीं आता है और ये सारा कुछ आपके साथ होना भी उतना ही रहस्य महीं है जितना की ये Twin Flame Journey इसलिए ऐसे स्टेज में घबराएं नहीं अपने आपको शांत रखे Divine से एंजल से प्रेयर करते रहे कि आपके सारे डाउंट, आपके सारे कन्फिजन्स दूर हो जाए आपके प्रेयर से आपके सारे सवालों के जवाब आपको एंजलस के दोरा मिल जाए और इस जर्नी में आपको हर जरीये से मदद मिलेगी इसमें कोई संधियर नहीं है इसलिए अपने आपको खुद को शांती के अवस्ता में रखे, बाकी सब Divine Universe को सरेंडर करे तो दोस्तों ये जो एनर्जी है Divine Masculine की और Feminine की ये दोनों भी एनर्जी थोड़ी इंग्बैलेंस की स्टेज में है जिनको अपने आपको बैलेंस करना है तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं दूसरी जो एनर्जी है वो यहाँ पर मुझे ऐसी नजर आ रही है जो Divine Masculine ऐसे एनर्जी में है जिनके सामने अभी अभी उनके Twin Flame आये है यानि जिनुने अभी अभी इस जर्णी में न्यू एंट्री की है उन सभी Divine Masculine को इस बात से अवगत कराया जा रहा है कि वो किसी खास जर्णी में है और इस बात को इन दोनों Souls में से जो Souls Awakened है वही Soul इस बात को समझ पायेगी और अगर ना भी समझ पाए तो उन्हें ये बात तो अवश्य ही महसूस होगी कि उन्होंने किसी खास अलग दुनिया में कदम रखा है और ये उनकी शुरुवात भी जो उनके सामने आया हुआ कोई ऐसास शक्स है जिसकी वज़े से उन्हें अजिब सी दुनिया में कदम रखने जैसा ऐसास महसुस हो रहा है और अपने आपको उनके साथ अच्छा महसुस करते हुए ये दोनों एनर्जी दिवाइन मस्कुलिन और फेमिन एनर्जी सी सुखत पनों को जी रहे हैं जो कि उन्हें शांती प्रदान कर रही है और वो अपने आप में शांती महसुस कर रहे हैं लेकिन कुछ मस्कुलिन एनर्जी अपने आपको अलगी फील करने हैं क्योंकि उन्हें नैसरगी कृत्या अलग करवा दिया गया है और उनके फेमिन को उनसे दूर किया गया है जो कि ये भी एक स्टेज है इस जर्नी की जो कि बहुत ही महत्वपुर्ण स्टेज है जिससे हर ट्विन फ्लेम को गुजरना ही पड़ता है ये एनरजी उन इन बैलेंस डिवैन फेमिन की है जो अभी हाल में ही अपने डिवैन मस्कुलिन से मिलकर जुदा हो गए है और सेप्रेशन में आ गए है और अपने आप पर काम कर रहे है ताकि उनका ये सेप्रेशन खतम हो जाए औ और फिर से एक बार डिवैन उन्हें उनके काउंटर पार्ट से मिला दे ये एनरजी भी बहुत स्ट्रॉंगली मुझे इस रीडिंग में फिल हो रही है लेकिन मैं आप सभी को जो भी फेमिनिन इस एनरजी के स्टेज में इस सेप्रेशन से गुजर रहे है उन्हें भी सारी चीजों को लर्न करते हैं तो यूनिवर्स फिर से आपको आपके काउंटर पार्ट से रियूनाइटेट कर देता है इसलिए घबराएं नहीं खुद को बैलेंस रखें इनरवर करें मेडिटेशन करें आगे बढ़ते रहें सब आपके साथ है डिवाइन एंजल दोस्तों आप सभी को एक छोटा सा मैसेज मुझे देना था सेशन के लिए कॉल करते हो लेकिन आपके कॉल्स ब्लैक लिस्ट में चले जाते हैं जो हम तक नहीं पहुच पाते हैं आपको कॉल नहीं करना है आपको वर्ट्शॉप पर मैसेज करना है तो आपको हमारे टीम वर पिले ही आप अपने सेशन का टाइम बूक करें। खुश रहिए, आबाद रहिए, पॉस्ट्व रहिए, अपना ध्यान रखिए, मेडिटेशन करते रहिए, सभी के लिए हैपी जर्मी।